राधे राधे, कैसे हैं आप सभी? I hope आप सभी बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए देख लेते हैं आखिर इस टाइम आपको क्या जानने की ज़रूरत है अपने रिलेशन में और क्या कह रहे हैं आपके रिलेशन में डिवाइन। तो बिना देर किए फटाफट देखते हैं। प्लीज़ यूनिवर्स बताएं, श्री राधे, प्लीज़ यूनिवर्स बताएं क्या है जो हमारे व्यूवर्स को जानने की अभी इस समय ज़रूरत है। प्लीज़ यूनिवर्स बताएं क्या बताना चाहते हैं। ओके, आप लोग जो है बहुत जल्दी जो है सैडनेस से बाहर आओगे। जिस रिश्ते में, जिस कनेक्शन में आप लोग बहुत ज़्यादा ही अपने आप को डिप्रेस लेके बैठे हो या बैठे थे और आप सोच रहे थे कि भी आपको कहीं से भी बैलेंस नहीं हो रहा है और जस्टिस नहीं मिल रहा है, तो कहीं ना कहीं आपको यूनिवर्स कह रहे हैं कि आपको जो है बहुत जल्दी जो है एक जस्टिस मिलने वाला है, न्याय मिलने वाले हैं। हो सकता है कि भी किसी भी, देखो रिलेशन में हो या फैमिली में हो या ससुराल पक्ष में, चाहे कहीं भी किसी भी एरिए अराउंड से अगर आपके साथ इनजस्टिस हुआ है तो आपके यूनिवर्स एंसेस्टर जो भी जिनको भी मानते हो वो आपको ये कह रहे हैं कि पछताने की ज़रूरत नहीं है, बहुत जल्दी रिसीव होने वाला है आपको जस्टिस। और you know अगर आप किसी से रिलेशन में हो या आप मैरिज हो, मैरिड हो, तो वहाँ पे भी आपको सक्सेस मिलने वाली है। कोई ना कोई पर्सन जो है आपको जो है ऑफ़र या फिर मैरिज प्रपोजल देने वाला है। यस बिल्कुल, जहाँ पे आपका दिल अटका हुआ है वहीं से आपको जो है मिलता हुआ नज़र आ रहा है और आप सक्सेस होने वाले हो। आपके पास सब कुछ आने वाला है। अगर आप कहीं से जॉब कैरियर की वजह से भी अगर स्टक थे तो वो स्टकनेस से भी आप निकलते हुए नज़र आ रहे हो। यूनिवर्स आपको कह रहे हैं कि जो पास्ट में चला गया था वो आपके पास जो है उनके बारे में जो आप सोच सोच के बैठे हो, तो यस वहाँ से भी आपको रियूनियन होने वाली है। यानी कि किसी न किसी के लाइफ में कोई ना कोई लौटता हुआ नज़र आ रहा है जो बहुत बुरी तरीके से आपको छोड़ के गया हो कंडीशन में वाइज। तो वही चीज़ है, झूठ जो भी है, झूठ सच जो भी है, सारी चीज़ें जो है क्लियर कट जो है आपके लाइफ में अब आ रही है। जिन्होंने भी आपके रिलेशन में मैनिपुलेशन किया है, मैनिपुलेट किया है, या फिर कहते हैं ना कि सैडनेस डाली है और आपके रिलेशन को ख़राब किया है, तो येस वहाँ से आपको जो है अब जस्टिस मिलता हुआ नज़र आ रहा है। देख लेते हैं कि इस टाइम आपके पर्सन जो है you know अगर आप अपने पार्टनर के बारे में जानना चाहते हैं तो वो आपके पार्टनर जो है आपके बारे में क्या सोच रहे हैं। ज़्यादा लंबी रीडिंग तो नहीं लेंगी, बट जो भी है जो आएगा वो आपके सामने ही है, ठीक है ना। तो जिनसे भी मैच होता हो चलिए देखते हैं। प्लीज़ यूनिवर्स बताएं क्या है हमारे व्यूवर्स के पार्टनर की करंट फीलिंग प्लीज़ बताएँ, प्लीज़ यूनिवर्स बताएँ क्या है हमारे व्यूअर्स के पार्टनर की करंट फीलिंग, प्लीज़ डिवाइन बताएँ क्या है करंट फीलिंग। श्री राधे हरि बोल। तो चलिए देख लेते हैं क्या है। ओके, आपके पार्टनर जो है काफ़ी ज़्यादा जो है आपको लेके इमोशनल है इस टाइम। शायद उन्होंने पास्ट में वर्क ना किया हो, बहुत वर्कहोलिक भी हो सकते हैं और ये इंसान जो है अभी इस समय राइट now यही सोच रहे हैं कि किस तरह से इस कनेक्शन को दोबारा रीयूनियन किया जाए। अगर आप लोग नो कॉन्टैक्ट में हो, लड़ाई झगड़े हुए हैं, आप में कॉम्प्लिकेशंस हुए हैं, बैलेंस नहीं है या फिर बैलेंस नहीं कर पाए हैं आपके पर्सन, तो you know ये पर्सन जो है आपके रिलेशन को आपको लेकर बैलेंस करना चाहते हैं। इन सारे जो भी चीज़ें हुई हैं उन सभी चीज़ों को ख़त्म करके एक आपकी तरफ एक कदम बढ़ाना चाहते हैं जिससे कि स्टार्टअप कर सके, यूनियन हो सके आपका। अगर ये पास में you know आपको बैड छोड़ के गए हैं और किसी रीज़न की वजह से हो सकता है कि भी आप लोगों में कोई छुपी हुई बात हो, हो सकता है कि आपके पर्सन ने you know किसी की बातों में आके उनकी तरफ का सच समझ लिया हो, आपके साइड से कुछ भी नहीं जानने की कोशिश की हो और you know आपकी तरफ से कुछ उन्होंने मतलब एक एक्शन भी नहीं लिया हो। इसको हम ऐसे समझा सक ऐसे समझ सकते हैं आप लोग। मानो कि भी आप चीख चीख के चिल्ला रहे हो कि मुझे छोड़ के मत जाओ, मेरी कोई गलती नहीं है, कोई गलती नहीं है, और सामने वाला आपके पर्सन ने जो है दूसरी तरफ जो है ब्लैक एनर्जी को सपोर्ट करके आपको छोड़ के चले गए हैं। तो you know ये इंसान के आगे कोई ना कोई सच और कोई ना कोई सच्चाई, ट्रुथ आपके आ, लिए आया है, तो इसीलिए इंसान आपसे दोबारा जो है रीयूनियन करना चाहता है। ठीक है, मैं देखना चाहूँगी कि यूनिवर्स प्लीज़ बताएं, श्री राधे प्लीज़ बताएं कि आखिर किस तरह की सच्चाई सामने आई है। प्लीज़ यूनिवर्स बताएं जिसके किस तरह की सच्चाई आई है। ओके, यस, तो इनको बिल्कुल वाओ सुपर, मैंने कहा ना जस्टिस की एनर्जी आया था और अभी दोबारा आ गया। तो यस, इस इंसान को आ, मतलब रियलाइज़ हुआ है कि भी आ, आपके साथ जो सोल कनेक्शन था वो यूनिवर्स के उससे था और यूनिवर्सल कनेक्शन था, जिस कनेक्शन को इस इंसान ने इग्नोर किया है पास्ट में। और इनको एहसास है कि भी ये चीज़ जो है गलत किया है मैंने, कहीं ना कहीं इनजस्टिस मैंने ही किया है। इस इंसान को इस समय बहुत बैडली महसूस हो रहा है और इसीलिए इंसान जो है आपके तरफ जो है एक्शन यूनियन जो भी है लेना चाहते हैं। बिल्कुल बहुत वरीड है ये इंसान, टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ये खुद भाग के आना चाहता है, भाग के आने वाला है ये, क्योंकि ये कार्ड जब इस तरह होता है तो हैंगमैन की स्थिति, जब इस तरह होता है तो माइंड ब्लोइंग, मतलब इस कार्ड का रिवर्स में आना क्या ही बताऊँ मैं, ये रुकेगा नहीं, जहाँ कहीं भी है फंसा हुआ है वो वहाँ से भाग के आएगा, आना ही होगा, क्योंकि इस इंसान को अंदर ही अंदर जो है खाया जा रहा है कि भी मैंने भगवान का दिया हुआ या फिर यूँ कहो डिवाइन का दिया हुआ मैंने ये कनेक्शन औरों के लिए मैंने छोड़ा है, तो इसलिए ये इंसान जो है बहुत तेज़ी के साथ, रफ्तार के साथ, देखो मैंने कहा रफ्तार के साथ आपकी तरफ आ रहा है। तो क्लेम करो, श्री राधे राधे कहना ना भूलें। और राधे नारायण की शरण में हैं आप, तो जो भी चल रहा है एक्सेप्ट my dear, जो भी होता है उन्हीं की इच्छा से होता है, है ना। आपको पता नहीं है, काफ़ी लोग कहते हैं भाई तुमने ये पापों की आ, क्या कहते हैं, तुम्हारी किस्मत में है, तुम्हारा जो ये वो, इन सबको साइड मारो यार, जो हो रहा है होने दो, फ्लो के साथ चलो, अपने आप को नारायण के चरणों में डालो, देखते हैं आपको डिवाइन क्या गाइड कर रहे हैं। प्लीज यूनिवर्स, वाओ, आप कंप्लीट हो, आपको किसी की ज़रूरत नहीं है, अल्ले वल्ले को किसी को भी ज़रूरत नहीं है यार, मारो साइड में, भगवान ने आपको सब कुछ दे रखा है, आप डिज़र्व करते हो, यूनिवर्स आपके साथ है, एंजल्स आपके साथ है, डिवाइन आपके साथ है, आप क्यों इतना परेशान हो? मत हो। मुश्किलें सबके साथ आती हैं और मुश्किलें उसी इंसान के साथ आती है जिनके साथ ईश्वर होता है, ये याद रखना आप। बिल्कुल परेशानियों को आप ज़्यादा झेलते हो, ये देखो मैंने कहा ईश्वर उन्हीं के साथ होता है जिनके साथ परेशानी <laughs> ज़्यादा होती है। <laughs> ये रियलिटी है। देखो यहाँ पे साइन बोल दे रहे हैं, अगर आपकी लाइफ में परेशानियाँ हैं, अगर आपके आप जूझ रहे हो किसी चीज़ में, तो देखो यूनिवर्स ने आपको स्ट्रेंथ दे रखी है, इतनी पावर दे रखी है कि आप एक शेर की तरह हो, ठीक है। और ये डिवाइन आपके साथ है, एंजल्स आपके साथ है, तो you know आप बिल्कुल भी टेंशन मत ले। देख लेते हैं मोनोलॉजी कार्ड से आपको, आपके लिए क्या आ रहा है। एक आपके पर्सन के लिए निकालेंगे और एक आपके लिए निकालेंगे। प्लीज़ यूनिवर्स मोनोलॉजी कार्ड से क्या कह रहे हैं। साइन अवेलेबल सारे टाइमलेस रीडिंग है, जब भी आप देखेंगे, जब भी आपसे रेजोनेट होगी मेरी जान, और टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, सभी साइन के लिए है ये। आप बहुत जल्दी मैं आती हूँ, आप सभी के नाम लेटर से ही आपके पर्सन की जो है एनर्जी निकालेंगे, ठीक है। प्लीज़ यूनिवर्स बताएं, एक ये आपके लिए और ये आपके पार्टनर के लिए। ओके, तो आपके लिए आया है विर्गो, टेक इंस्पायर्ड एक्शन, यानी कि आपको यूनिवर्स पुशअप कर रहा है कि आप अपने लिए एक्शन लें, अपने सोल ग्रोथ के लिए एक्शन लें। आप देख रहे हो यहाँ पे क्या है, रेम्बो, एक रेम्बो बन रहा है you know तो आपके लिए लाइफ में बहुत कुछ है मेरी जान, बहुत कुछ। आपको सिर्फ एक एक्शन लेने की ज़रूरत है, ठीक है। इंस्पायर आप लोगों को, दूसरों को भी एक होता है ना कि सलाह मशवरा देने वाले, तो कहीं ना कहीं आप एक अच्छे डिसीज़न लेने वाले इंसान हैं, तो सही डिसीज़न लीजिए, आपके लिए बेटर रहेगा आपके रिलेशन में और आपके पर्सन के लिए आई फॉरगिव, यानी कि वो आपसे, देखो ये अचानक ही मेरे मन में आया या फिर यूँ कहूँ एंजल्स ने बुलवाया, ये आपसे फॉरगिव चाहते हैं, आप इनको फॉरगिव करो। आ, हो सकता है पास्ट में जो भी इन्होंने किया हो उस चीज़ के लिए ये माफ़ी मांगने के लिए आ सकते हैं आपके लिए। मैं एक कार्ड क्लेरिफाई लेती हूँ, क्लेरिफाई करती हूँ, क्योंकि जो चीज़ नारायण ने बुलवा दिया है और बिना क्लेरिफाई के यार मेरा भी मन नहीं जचेगा यार। श्री राधे राधे, प्लीज़ यूनिवर्स बताएं क्या है। और यस यस, देखो मैंने कहा ना क्लेरिफाई, यानी कि पास्ट में इस इंसान ने बहुत मतलब ये खुद में सेल्फिश रहा है, सेल्फिश बन के इस इंसान ने आपके टूवर्ड, इस रिश्ते के टूवर्ड एक्शन लिए हैं। तो you know ये चाहते हैं कि आप इनको फॉरगिव करें, बिल्कुल एक फॉरगिव करके एक नया शुरुआत करें, क्लेम, क्लेम करो, ये इंसान सच में यही चाहता है। आपके लिए भी देख लेते हैं टेक किस तरह का एक्शन लेने की ज़रूरत है, प्लीज़ यूनिवर्स बताएं किस तरह के एक्शन, प्लीज़ यूनिवर्स बताएं। ओ एक्शन लेना है आपको स्टकनेस से, आपको जो छोड़ के चला गया यार उसके चक्कर में मत मत सोचो, डिवाइन आपको बिल्कुल कह रहा है इस स्टकनेस से बाहर आए और इसके लिए आप कुछ ना कुछ कीजिए। ग्रीन आप ये, क्या कहते हैं उसको यार, बाहर निकलिए, कहीं घूमिए फिरिए, कहीं जाइए, मस्त रहिए, बर्डन से बाहर आइए। देखिए क्या चीज़ निकल के आ रही है, एक बैक टू बैक कार्ड निकल के आए हैं, देख रहे हो, बैक टू बैक आपके लिए। आप बिल्कुल दूसरों की हेल्प कीजिए, दूसरों के लिए हेल्पर बनिए और लास्ट में फिर जस्टिस, तीसरी बार जस्टिस का कार्ड आया है। बैलेंस बनाइए अपने आप को, आपके पास सब कुछ आने वाला है, जो चाहते हो वो सब आएगा। तो गाइस मेरा तो एक ही कहना है, राधे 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 जपा कीजिए। और आप सभी को बता दूं, आप सभी की दुआओं ने रंग लाया है। आ, अब आगे तो मुझे कुछ नहीं पता, लेकिन जो भी है आ, बड़े वाले नारायण को इलेक् गाड़ी यानी गैराज में डाला है काम सीखने के लिए। आपको विश्वास नहीं होगा, जहाँ गया है सीखने के लिए वहाँ पे जो गैरेज का नाम है, दुकान का नाम है, आपको बता दूं मेरी जान, राधे कृष्णा है। और जो गैरेज के मालिक हैं वो भी राधे नारायण के ही भक्त हैं। तो हम जिस चीज़ को मानते हैं, हम जिस चीज़ के ऊपर सब कुछ सौंप देते हैं ना, तो वो डोर पकड़ लेते हैं। तो मैं, हमारा तो डोर उन्होंने पकड़ रखा है, क्या आपका पकड़ रखा है? अगर नहीं पकड़ रखा है तो जाइए, उनकी शरण हो जाइए, वही चलाएंगे सबकी नैया। श्री राधे राधे।